तो नमस्कार, मैं विपुल सिंह स्वागत करता हूं एक बार फिर से अपने इस YouTube channel study capital पर। और CUET PG 2023 के आंसर की रिजल्ट और Cutoff को लेकर के खूब सारी अफवाहें उड़नी शुरू हो गई हैं। आज के इस वीडियो में मैं आपको इन सारी अफवाहों को भी काटूंगा, जितने भी लोग अफवाह उड़ा रहे हैं, और आपको सही इंफॉर्मेशन दूंगा, क्योंकि बहुत ही जरूरी हो गया है। एक बरसाती मेढक की तरह से जब काउंसलिंग की प्रक्रिया आती है तो लोग रिजल्ट, Cutoff, आंसर की, जो कभी इस फील्ड में काम नहीं किए, जिन्होंने स्टूडेंट्स के साथ वर्क नहीं किया, वो आकर के अपना काम करने लगते हैं। तो आज के इस वीडियो में एक ऐसे व्यक्ति से आपकी मुलाकात हो रही है जो लगातार आपके लिए पिछले कई महीनों से वर्क कर रहा है और आगे आने वाले समय तक करता रहेगा। तो चलिए शुरुआत करते हैं इस वीडियो की। और वीडियो की शुरुआत करने से पहले यदि आप हमारे इस चैनल पर पहली बार विजिट कर रहे हैं, हमारा कोई पहला वीडियो देख रहे हैं, तो चैनल को अभी सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन प्रेस कर लीजिए, क्योंकि यहाँ पर हम आपको CUET की सारी सही अपडेट और सही सूचनाएं पहुंचाते रहेंगे। तो लगातार क्वेरीज हैं स्टूडेंट्स की कि रिजल्ट और Cutoff कब तक आ जाएगा, तो आज के इस वीडियो में आप लोगों को बहुत ही अच्छे ढंग से क्लियर हो जाएगा, सब कुछ क्लियर हो जाएगा। ध्यान से मेरी बातों को सुन लीजिए। देखिए, सबसे पहले जितने भी लोग ये कह रहे हैं कि सत्रह को एग्जाम खत्म होगा और बीस तारीख को ही आपका आंसर किया जाएगा, फिर पच्चीस तारीख को ही रिजल्ट आ जाएगा, ऐसा कुछ होने वाला नहीं है। मैं आपको बता दूं कि अभी सत्रह तक एग्जाम प्रस्तावित है, उसके बाद भी बहुत सारे स्टूडेंट्स का भी एग्जाम छूटा हुआ है, तो संभवतः दो तीन दिन एग्जाम और भी आगे जा सकता है। अगर मैं स्टेप बाय स्टेप बात करूं तब आपको Cutoff तक मैं पहुंचाऊंगा। अगर प्रोविजनल आंसर की की बात करें तो जैसा कि मैं आपको बार बार बता चुका हूं कि बहुत जल्दी अगर प्रोविजनल आंसर की आता है, वो भी लास्ट एग्जाम के फाइव टू सेवन डेज बाद आता है। कितने दिन बाद? फाइव टू सेवन डेज बाद। फिर उसका जो फाइनल आंसर की होता है वो इसके भी पांच दिन बाद आता है, यानी प्रोविजनल के लगभग तीन से पांच दिन बाद आता है। तो यानी लगभग पांच से पांच पांच दस दिन एग्जाम के खत्म होने के लगभग दस दिन तक तो आंसर की, की ही प्रक्रिया चलेगी, बहुत तेज से प्रक्रिया चलेगी तब। यानी अगर आपका एग्जाम मान लूं मैं कि बीस तारीख तक समाप्त हो जाता है सारे बच्चों का, एक बात मैं मान लेता हूं, तो अगर बीस तक समाप्त हो जाता है तो लगभग लास्ट जून हो जाएगा आपके आंसर की वगैरह आने में। आंसर की आने के बाद रिजल्ट जो है वो एनटीए जारी करती है, यानी स्कोर कार्ड जारी करती है। इसको भी बहुत जल्दी जारी कर देगी, तो एक हफ्ते के अंदर जारी कर देगी। यानी अगर जैसा कि मैंने अपने पिछले वीडियो में ही बताया था कि अगर बहुत जल्दी ये प्रोसेस होगा तब भी फर्स्ट वीक ऑफ जुलाई तक आपका रिजल्ट आएगा, बहुत जल्दी प्रोसेस होगा तब। अभी इसकी गारंटी नहीं है कि फर्स्ट वीक ऑफ जुलाई में ही आ जाएगा। अब बात रही सर Cutoff कब तक जारी होगा। देखो, मैंने बार बार ये क्लियर बताया हुआ है आप लोगों को, और आप लोग जानते भी होंगे, कुछ लोग कुछ लोग अफवाहों में बहुत ज्यादा फंस जा रहे हैं कि सर Cutoff एनटीए निकाल देगी तो वो निकाल देंगे, ये निकाल देंगे। एनटीए स्कोर कार्ड देगी आपका कि हाँ आपने CUET PG में इतना मार्क्स प्राप्त किया है।
बस एनटीए का काम वहां पे समाप्त हो जाएगा। अब उसके बाद Cutoff की जब बारी आएगी तो अलग अलग यूनिवर्सिटी जैसा आप अपना अपना काउंसलिंग पोर्टल ओपन करेंगी कुछ दिन में, उस काउंसलिंग पोर्टल में आप रजिस्टर करेंगे, उसके बाद अलग अलग यूनिवर्सिटीज खुद अपना Cutoff बताएंगे। यानी रिजल्ट आने के काफी दिन बाद, कम से कम हफ्ता दस दिन बाद भी लग सकता है, उसके बाद यूनिवर्सिटीज अपना अपना Cutoff जारी करेंगे कि हाँ बीएचयू में जो है इतने मार्क्स तक इस सब्जेक्ट में एडमिशन हो रहा है, डीयू में इतने मार्क्स तक पॉलिटिकल में एडमिशन हो रहा है, तो जेएनयू में हिंदी में इतने मार्क्स तक एडमिशन हो रहा है, तो वो जेएनयू बताएगा अपना Cutoff, बीएचयू बताएगा अपना Cutoff और डीयू बताएगा अपना Cutoff, ऐसे ऐसे अलग अलग यूनिवर्सिटीज। तो यानी अगर Cutoff का जो लोग इंतजार कर रहे हैं, कम से कम ये मान के चलिए कि आपका जो Cutoff है वो कब आएगा, तो वो 10 जुलाई के बाद ही मानिए। 10 जुलाई से पहले आपके Cutoff आने की कोई संभावना नहीं दिख रही है। अब अगली चीज मैं आपको बता दूं कि अब Cutoff को लेकर के इधर उधर सर्च करना, परेशान होना और बरसाती मेढकों के चक्कर में फंसना मत फंसिए, पहली चीज। और जितने भी लोग अगर क्वेरी कर रहे हैं सर अनऑफिशियल Cutoff बता दीजिए, तो हमारे पास बहुत सारे कोर्सेज का अनुभव है, बहुत सारे कोर्सेज चलते हैं, MA MSc courses चलते हैं, B.Ed चलता है, LLB चलता है। तो अगर आपको उसका Cutoff जानना है अनऑफिशियल तौर पर, यानी एक अंदाजा जानना है कि हाँ मेरा हो जाएगा बड़ी यूनिवर्सिटी में कि नहीं, तो कमेंट बॉक्स में बोल दीजिए कि सर मेरा ये कोर्स है, ये कोर्स है, ये कोर्स है। हम अलग अलग कोर्सेज की एनालिसिस करके आपको एक अनऑफिशियल Cutoff दे देंगे, जिससे आपके माइंड में थोड़ा सा निश्चिंतता बनी रहे। और जब फाइनल Cutoff आएगा तो हम आपको अपडेट करेंगे ही करेंगे। चैनल को इसलिए सब्सक्राइब करिएगा और बेल आइकन प्रेस करिएगा, क्योंकि आप लोग बहुत सारी अफवाहों में फंस जा रहे हैं। और मैं बार बार इस बात को दोहरा रहा हूं कि बरसाती मेढक जैसे लोग काउंसलिंग में निकल जाते हैं जिनको कुछ पता नहीं होता है। अधिक जानकारी के लिए और लगातार हमसे कनेक्ट रहने के लिए या फिर नेक्स्ट ईयर की अच्छी तैयारी करने के लिए आप स्टडी कैपिटल के साथ जुड़ सकते हैं। हमारे व्हाट्सएप का नंबर आपके स्क्रीन पर है, मैसेज कर दीजिए कि सर मैं इस कोर्स की तैयारी, जो 2023 वाले हैं वो भी मैसेज कर दें कि सर मेरा ये कोर्स है, आप हमको अपडेट देते रहेगा अपने व्हाट्सएप स्टेटस के माध्यम से, आपको अपडेट पहुंचती रहेगी। दूसरी चीज, जो लोग 2024 की तैयारी करना चाहते हैं, आपके जूनियर्स हो या फिर आप में से भी कुछ लोग होंगे, तो वो भी लोग हमें व्हाट्सएप कर सकते हैं कि सर मुझे 2024 में आपके स्टडी कैपिटल से इस MA कोर्स या फिर MSc course, LLB course, B.Ed course की तैयारी करनी है। तो फिलहाल ये लेटेस्ट अपडेट आप सभी के लिए। वीडियो को लाइक करें, वीडियो को शेयर अधिक से अधिक करें ताकि सही इंफॉर्मेशन सभी तक पहुंच जाए, और चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन प्रेस करें। बहुत बहुत धन्यवाद, नमस्कार।